दिन प्रतिदिन बेहद दिलचस्प होता जा रहा है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण की जो वोटिंग है वो 10 फरवरी से होनी है और ऐसे में आगरा में पहले चरण में मतदान होना है। आगरा ग्रामीण में जो है इस वक्त मेरी मौजूदगी है और यहाँ से बीजेपी प्रत्याशी हैं BABY RANI MAURYA, जो कि किसी परिचय की मोहताज नहीं है, लेकिन इस वक्त हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए मैं यहाँ पर मौजूद हैं, तो उनसे मैं जानना चाहूंगी कि मैम बहुत बहुत स्वागत है आपका।
थैंक यू जी।
सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये कि यहाँ पर बीजेपी प्रत्याशी आप हैं और आप किसी परिचय की मोहताज तो नहीं हैं और बहुत विश्वास के साथ बहुत बड़ी जिम्मेदारी एक आपको मिली है, क्या प्राथमिकताएं आपकी रहने वाली हैं?
मुझे ग्रामीण विधानसभा में चुनाव लड़ने के लिए पार्टी ने भेजा है, तो मेरी पार्टी, मेरा मुद्दे तो वही रहेंगे जो पार्टी के मुद्दे हैं, सबका साथ सबका विकास, क्योंकि हमारी पार्टी गरीब, दलित, पिछड़े, महिलाएं और किसान सबके लिए लगातार कार्य कर रही है और उन्हीं विकास कार्यों को आगे ले जाने के लिए मैं चुनाव भी लड़ रही हूँ और उन्हें आगे तक ले जाऊंगी।
बिल्कुल, और जिस तरह से बीते पांच सालों में बीजेपी ने जो काम किए हैं और आप लगातार जनता के बीच भी जा रही हैं, क्योंकि इस बार रोड शो और रैलियां तो नहीं हो पा रही हैं, डोर टू डोर कैंपेन किया जा रहा है, काफी व्यस्तता भी है, तो आप जनता के बीच जब जा रही तो इन बीते पांच सालों में जो कामकाज किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, उसको लेकर आपको क्या कुछ फीडबैक मिल रहा है?
देखिए, हमारी जनता हमारे साथ है और ग्रामीण से मैं विधानसभा का चुनाव लड़ रही हूँ, तो छोटी-मोटी जो उनकी समस्याएं केवल वो मुझे उससे अवगत करा रही हैं और कह रही हैं कि अगर आप बनती हैं तो हमारे ये कहीं नाली खरन जाए, कहीं थोड़ी सी रोड में गड्ढे हैं, वो सब ठीक कराइए।
तो ये तमाम आपकी प्राथमिकताएं होने वाली हैं। और मेरा आखिरी सवाल मैम आपसे ये होगा, क्योंकि जब आप यहाँ पर जीत कर आती हैं तो वो तो आपने बताया कि आपकी क्या कुछ प्राथमिकताएं होंगी, लेकिन नेटवर्क10 के माध्यम से आप उत्तर प्रदेश की जनता और जो आगरा ग्रामीण की जो वोटर हैं उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगी?
मैं सबसे पहले तो अपनी ग्रामीण विधानसभा की जनता से ये अपील करती हूँ कि आप एक सही प्रत्याशी चुनिए, सही प्रत्याशी चुनेंगी, सही विधायक चुनेंगी जो आपके साथ रहे, आपके काम आए और एक अच्छी सोच के साथ आपकी जो भी समस्याएं हैं उनका समाधान करे। और मैं सोचती हूँ मैंने बहुत काम किया है, मैं आगरा की मेयर भी रही, मैं राज्यपाल भी रही हूँ, संभवतः मैंने कुछ तो कार्य किए होंगे जिसके लिए मैं आप विधानसभा लड़ने आप लोगों के बीच में आई हूँ। मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के यही विनती करूंगी कि आप इस बार भी भारतीय जनता पार्टी को वोट करें, मुझे वोट दें और एक अच्छा विधायक चुनें।
और मैम एक सवाल मेरा ये भी आपसे होगा कि अभी आपको क्या कुछ चुनौतियां यहाँ पर देखने को मिल रही हैं?
चुनौतियाँ मैंने अभी आपको बनाई, बहुत ज़्यादा नहीं है। गाँव के लोग बड़े भोले होते हैं, उनकी छोटी छोटी प्राथमिकताएँ होती हैं, उनकी बिजली आनी चाहिए, उनके रोड ठीक रहें, उनकी नालियाँ ठीक रहें और उनके जो खेत खलिहान हैं वो भी सुरक्षित रहें। तो उन सब के लिए हम काम करेंगे। और महिलाओं के लिए मैं अलग से कुछ काम करूँगी, सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के स्वयं सहायता समूह के माध्यम से उनको आर्थिक रूप से सशक्त करूँगी, जिससे उनका परिवार और अच्छे चल सके, वो अपने बच्चों को और अच्छे से रखें, अच्छी शिक्षा दें, यही मेरी प्राथमिकता होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तमाम बातचीत करने के लिए। तो ये थी BABY RANI MAURYA जी, जिन्होंने अपनी बातें रखी हैं और क्या कुछ उनकी प्राथमिकताएं होंगी बताया। और सबसे अहम बात, क्योंकि महिला की सुरक्षाओं को बीजेपी सरकार हमेशा से प्राथमिकता देती भी आई है, तो जाहिर तौर पर यहाँ BABY RANI MAURYA जी की तरफ से भी ये कहा गया कि अगर वो यहाँ पर आती हैं जीत कर तो महिलाओं के लिए कुछ अलग करेंगी, कुछ विशेष करेंगी उनकी सुरक्षा के लिए, और साथ ही किस तरह से स्वयं सहायता ग्रुप बनाकर वो महिलाओं को आगे एक स्वरोजगार देने की भी कोशिश यहाँ पर करेंगी। कैमरा पर्सन।